नमस्कार दोस्तो आज हम बात कने वाले हैं एवाकार्ड 80 टेबलेट के बारे में इस टेबलेट के फायदे, नुकसान, इस्तमाल करने का तरीका और कितनी दिनों तक इसको उपयोग कर सकते हैं इन सबी बातों के इस वीडियो में जानेंगे तो वीडियो को पूरा देखेगा लेकिन उससे पहले दवाईयों की जानकारी पानी के लिए अपना डॉक्टर राज को गर दीजे, सब्सक्राइब साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे आल पे टच कर दीजे ताकि आपको ऐसे ही वीडियो को निटिफिकेशन बिलते रहें तो दोस्तो एवाकार्ड 80 टेबलेट आती है रनबेक सी कमपनी की और इसे में साल्ट जो होते हैं वो है एमलो डिपाइन एंड अटेनो लोल टेबलेट एमलो डिपाइन इसमें 5MG होता है और अटेनो लोल इसमें 50MG होता है इसका MRP 86 रुपे है लेकिन दोस्तो ये एक जै कंप्राइज में मिल जाएगी तो चलिए बात का लेते हैं इसके यूजश की किस काम में इस्तमाल जाती है दोस्तो इसका उपयोग ब्लेट प्रेशर को कंट्रोल में करने के लिए इस्तमाल किया जाता है जैसे की हाई ब्लेट प्रेषर हो पहुत जड़ा इसको कम कर देती ह यह साती साथ tension चिंता घबराहट और भविश्य में होने वाले heart attack और stroke को भी यह कम करती है उस उस खत्रे को भी यह कम कर देती है साती साथ chest में pain हो रही है तो उसमें भी यह काम करती है यानि कि heart attack की problem को भी ठिक करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है blood pressure को control के लिए इसका ज़्यादा तर इस्तेमाल किया जाता है इसकी जो dose होती है वो patient की condition के उपर depend रहती है कि उसे कितना blood pressure है ठीक है अगर बहुत ज़्यादा होता है तो हो सकता है दो टाइम भी बता दे या कम है तो एक टाइम भी बता सकते हैं तो वो डॉक्टर आपको चेक करके फिर ही बताएंगे इस वीडियो में हम आपको पूरी तरह से कनफर्म नहीं बता सकते हैं कि इतनी डोज ही देनी चाहिए तो इसे लगातार इस्तमाल करने को दे सकते हैं आपको पता ही होगा यह बीपी की दवाईयां होती है वो रेगुलर चलती है पेशन्ट की तो जितने दिन आपको डॉक्टर बताएं उतने दिन ही इसका इस्तमाल करना चाहिए और खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले भी बता सकते हैं तो वो देखे पेशन्ट की कंडिशन की उपर कि कितनी उसे प्रॉब्लम है कितना बीपी बढ़ इसको लेने से सूजन आ सकती है कब्ज तेज धड़कन हो सकती है दिल की और चक्कर मुसूखना ठकान घबराहट यह सब इसके साइड एफेक्ट यानि की नुकसान होते हैं तो इसको अपनी मर्जी से किरपया इस्तमाल ना करें तो आज के लिए तो इतना ही उम्मीद करता ह आपको यह वीडियो अच्छा लागा हो तो वीडियो को लाइज जुरू करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलेगा धन्यवाद